यमुना नगर में फर्जी जन्म और मृत्यू प्रमानपत्र को लेकर फर्जी वाड़ा सामने आया है, जिसके बाद खुद पुलिस अधिक्षक ने मामले में संग्यान लिया और जाच को लेकर SIT गठित की. फिलाल रजिस्ट्रार के मॉबाइल में OTP आने के बाद ही प्रमानपत्र ओनलाइन सिस्टम से जनरेट होगा. जैसे ही किसी का आविदन आएगा तो रिकॉर्ड खंगाला जाएगा और प्रमानपत्र जनरेट होने से पहले रजिस्ट्रार के मॉबाइल पर OTP जाएगा. जिसके बाद ये OTP सिस्टम में डाला जाएगा, फिर जन्म वब्रित्यू प्रमानपत्र जारी किया जाएगा. पिछले दिनों 98 केस फरजी प्रमानपत्र बने होने की बात सामने आई थी, जिसके बाद पुलिस की ओर से स्वास्ते विभाग से भी जानकारी मांगी गई है. इसमें जितनी अभी तक जानकारी अमें अपलब्त कराएगे थी, उसी के अधार पर इसमें जो S.I.T.A. वो अपना काम कर रही है और इसमें 54 जो वेक्टी थे जिनका ओन रिकॉर्डर में प्राप्त हुआ है, जो फर्दी प्रमानपत्र होनाएगे थी. आपको बदा दें कि पुलीस अधीक्षक ने रजत गुलिया उप अधीक्षक को कारवाई के लिए निर्देश जारी कर दिये हैं, इसके साथ साथ साइबर सेल्थाना इंचार्ज को भी शामिल किया गया. स्वास्ते विभाग से मांगी गई जानकारी के बाद पुलिस मामले की जाच कर रही है. फर्दी प्रमानपत्र बनाने वाले पुलिस के रडार पर हैं. यमना नगर से सुनील कुमार की रेपोर्ट